रात में पति के साथ और दिन भर आशिक के साथ, और फिर उसके बाद कुछ ऐसा घटता है, यहाँ पर एक इंसान की जान चली जाती है और लोग भी दांतों तले उंगलियाँ दबाकर रह जाते हैं कि आखिर इस संसार के अंदर हो क्या रहा है। पूरी सच्चाई यहाँ पर जानने वाले हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूँ सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना Bihar Ke Gaya jile के मोहनपुर थाना क्षेत्र पड़ता है। उस मोहनपुर थाना क्षेत्र का एक गांव है जिसका नाम है बासोकुरा गांव। बासोकुरा गांव के अंदर यह घटना घटती है। यहाँ रामजीत नाम का एक शख्स रहा करता है बासोकुरा गांव के अंदर, जो कि मेहनत मजदूरी करता है और अपनी पत्नी का और उसकी एक बेटी है उसका भरण पोषण किया करता है। उसकी पत्नी का नाम होता है अनूप और अनूप भी घर घर जाकर झाड़ू बर्तन किया करती है। उनकी एक बेटी है सात साल की जिसका नाम रिया है। दोनों पति पत्नी अपनी बेटी के उम-, ऊपर उम्मीद लगाए बैठे हैं कि हमारे बुरे दिनों को हमारी बेटी दूर करेगी, क्योंकि वो अपनी बेटी को अच्छी खासी शिक्षा दिलवा रहे हैं, उसको पढ़ा रहे हैं, अ, महंगे से महंगे स्कूल में मेहनत कर कर। दोस्तों, अब क्या होता है, धीरे धीरे समय गुजर रहा होता है। इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को रिया घर से स्कूल के लिए निकलती है, लेकिन वह स्कूल से वापस नहीं आती है। अब घर पर उसकी माँ उसका इंतज़ार कर रही थी जिसका नाम होता है अनूप। वह वापस फिर भी नहीं आती है, इधर उधर ढूंढती है। तो शाम को उसका पति रामजीत वापस आता है घर पर। जब मेहनत मजदूरी करने के बाद शाम को वापस आता है तो यहाँ पर उसकी पत्नी अनूप कहती है कि हमारी बेटी रिया स्कूल गई थी सुबह सुबह और वहाँ से वापस नहीं आई है। तो पिता को भी बड़ा अजीब लगता है कि बेटी आखिर रही तो रही कहाँ, जो घर पर वापस नहीं आई। तो पिता और माँ दोनों अपनी बेटी को इधर उधर ढूंढने लगते हैं, लेकिन कहीं भी उनकी बेटी रिया का आता पता उनको नहीं मिलता है। अब यहाँ पर गांव के कुछ लोग कहते हैं कि रामजीत ऐसा कर, पुलिस थाने में जा, वहाँ जाकर अपनी बेटी की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवा दे, क्योंकि पुलिस के पास बहुत सारे साधन हैं जो पता लगा लेंगे कि तुम्हारी बेटी आखिर कहाँ गुम हो गई है। तो रामजीत पुलिस थाने में जाता है और अपनी बेटी रिया की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवा देता है। पुलिस रिपोर्ट दर्ज कर लेती है, लेकिन पुलिस अभी ज़्यादा कोई एक्शन नहीं ले रही थी, सोच रही थी कि बच्ची है आ जाएगी। धीरे धीरे एक दो दिन गुजर जाते हैं तो रामजीत खुद ही यहाँ पर सोचता है कि मैं तमाम इन्फॉर्मेशन जुटा लेता हूँ कि आखिर मेरे पीछे मेरे बुरारे बारे में बुराई कौन करता है, या फिर मेरे घर के बारे में किसी को और कुछ पता हो, या फिर कुछ भी जानकारी यहाँ पर किसी भी तरह की मिले। तो रामजीत गांव में इधर उधर इन्फॉर्मेशन लेने लगता है। दोस्तों, बारीक डिटेल वह करने लगता है तो एक गांव का एक शख्स बताता है कि तुम जब काम पर चले जाते हो तो तुम्हारे घर में एक सुदेश्वर नाम का शख्स है जो कि तुम्हारा पड़ोसी है, वह तुम्हारे घर में आया करता है और तुम्हारी पत्नी के साथ उसके प्रेम प्रसंग हैं पिछले दो तीन सालों से।
यह बात अब उस रामजीत को बड़ी अचंभे में डाल देती है कि उसकी पत्नी ने उसे बताया नहीं, लेकिन वह अपनी पत्नी से डायरेक्ट नहीं पूछता है, क्योंकि उसको पता था कि अगर अगर वह अपनी पत्नी से डायरेक्ट पूछेगा तो उसकी पत्नी कह देगी कि नहीं, गांव वाले झूठ बोल रहे हैं। अब यहाँ पर क्या करता है, वह पुलिस को जाकर बता देता है कि मेरे घर में एक पड़ोसी है सुदेश्वर नाम का, वह मेरे घर में मेरी पत्नी के पास आया करता था। पुलिस को तो बस इतना क्लू चाहिए, पुलिस तुरंत उस सुदेश्वर नाम के शख्स को उठा लेती है और उससे जब पूछताछ करती है तो सुदेश्वर एक ऐसा नाम लेता है जिससे पुलिस भी हैरान हो जाती है। सुदेश्वर कहता है कि जो रामजीत की पत्नी है जिसका नाम अनूप है, वो भी मेरे साथ इस कृत्य में शामिल है और हमने उस छोटी सी सात साल की बेटी रिया को हमने मौत के घाट उतार दिया है। अब यहाँ पर पुलिस उससे पूरा राज पूछती है कि आखिर मामला क्या है, सारी सच्चाई हमें बताओ। तो यहाँ पर सुदेश्वर बताता है कि दो तीन साल पहले रामजीत तो काम पर चला जाया करता था और पीछे से उसकी पत्नी जिसका नाम होता है अनूप, वह घर पर रहा करती थी। उसकी एक बेटी थी दो तीन साल की। अब वह उसके पास जाकर बातें करने लगता है, उन दोनों के मन भर जाते हैं, काम धंधा तो उन पर कोई था नहीं, तो उसके बाद उन दोनों के संबंध ही बनने लगते हैं। अब रात में जो अनूप होती है अपने पति रामजीत के साथ और दिन में वह अपने प्रेमी सुदेश्वर के साथ रहा करती है और मौज मस्ती कर रही होती है। धीरे धीरे तीन चार साल गुजर जाते हैं, किसी को कुछ भी पता नहीं चलता है। तो अब यहाँ पर जो बेटी होती है रिया, वह सात साल की हो जाती है और अब यहाँ पर अनूप यह कहने लगती है अपने प्रेमी सुदेश्वर से कि अब हम अपनी बेटी के सामने नहीं मिलेंगे, पता नहीं किसी दिन यह किसी को बोल दे तो फिर अचंभा हो जाएगा। इसलिए वह अब जब बेटी स्कूल जाया करती है तो उसके बाद में वह मिला करते हैं। इसी तरह से उनका मिलना जुलना चल रहा होता है और 31 दिसंबर का दिन था। यहाँ पर अब जो सुदेश्वर होता है वह अनूप से कहता है कि आज साल का आखिरी दिन है, हम पार्टी करेंगे, एक दूसरे से मिलेंगे। तो यहाँ पर जो उसकी प्रेमिका होती है अनूप, वह कहती है कि ठीक है बेटी को स्कूल जाने दो, उसके बाद आ जाना। बेटी सुबह स्कूल चली जाती है, उसके बाद सुदेश्वर उसके घर पहुंच जाता है अनूप के घर, और वह दोनों संबंध बनाने लगते हैं। तभी स्कूल से अचानक छुट्टी हो जाती है क्योंकि लास्ट दिन था। तो छुट्टी होने के बाद बेटी पहले ही स्कूल से वापस आ जाती है और आकर के अपनी माँ अनूप को और पड़ोसी सुदेश्वर को नग्न हालत में बेड के ऊपर देख लेती है। अब यह सब कुछ देखकर वह बेटी अचंभे से में हो जाती है, कुछ कहती नहीं है। इधर अब जो अनूप होती है वह घबरा जाती है कि अब यह किसी को हमारे बारे में बता देगी। इधर सुदेश्वर उसका प्रेमी भी घबरा जाता है। तो यहाँ पर अब वह प्लानिंग करते हैं कि क्यों ना इस लड़की को रास्ते से हटा दिया जाए और कह देंगे कि वो तो वापस आई ही नहीं। अब यहाँ पर जो माँ होती है अनूप, वह अपनी बेटी से कहती है कि चलो बेटी नदी किनारे घूमने चलते हैं, तो मैं चॉकलेट दिलवा दिलवा कर लेकर आऊँगी।
तो ये दोनों प्रेमी प्रेमिका उस छोटी सी बच्ची रिया को अपने साथ नदी किनारे ले जाते हैं और वहाँ जाकर एक हत्यारी माँ अपनी बेटी का गला दबाकर उसको जान से मार देती है और सुदेश्वर अपने साथ फावड़ा लेकर गया था, वह गड्ढा खोदता है और नदी किनारे ही उस लाश को दफन कर दिया जाता है। इस तरह से वह उस लाश को दफन करने के बाद अपने अपने घर चले जाते हैं और फिर यह माँ अनूप रचती है पूरा ड्रामा। शाम होते होते वह अपने पति से कहती है कि बेटी घर वापस नहीं आई। यह सारा खुलासा होता है तो यहाँ पर माँ अनूप को और उस प्रेमी को पकड़कर पुलिस उनके ऊपर विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज करती है और उस लाश को वहाँ से निकाला जाता है, उसको पोस्टमार्टम के लिए भेजा जाता है। दोस्तों, इस तरह के कृत्य इस देश और दुनिया के अंदर हो रहे होते हैं। लोग न जाने अपने आपे को भूल चुके हैं, उनके अंदर इंसानियत ना रह करके राक्षस वृत्ति होती जा रही है। आखिर क्या होगा इस दुनिया का और क्या होगा इन लोगों का? लोग इस तरह का कृत्य करते हैं। यहाँ पर मैं यही बात कहना चाहूँगा कि अवैध संबंधों का अंजाम बड़ा ही खतरनाक होता है। कभी भी इनके चक्कर में ना पड़ें, वरना ज़िंदगी बर्बाद होने में एक क्षण का समय नहीं लगता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इसको शेयर ज़रूर कर दिया करें। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें। जय हिंद, जय भारत।